नमस्कार दोस्तों तो हम पिछले लेक्चर वह में बात कर चुके हैं पिधानमंतियों कडियों में जवालाल नहिरू से लेकर अपने डॉक्टर मन मोहन सिंग तुप अब इस लेक्चर में देखते हैं हम लोग नरेण मौधी के बारे में इनकी पाइगुराफी देखते हैं य देश की राजनीती की परिवासा ही बदल दी उनकी सटीक रड़नीती के सामने ना सर्फ विपक्ष तास के पत्तों की तरह विखर गया बलकि वो दुनिया में एक गिलोबल लीडर के तौर पर पहचान बनाने में काम्याब थाबित हुए यह ही वह वज़य है कि आमा आवाम को मोदी यह में एक नायक की जलक दिखती है मोदी सिर्फ एक ऐसे राजनेता हैं जने विदेशों में भी सम्मान मिलता है आपको बताते हैं कई मैडल भी दिये गए हैं मोदी को विदेशों से विस विरादी में मौदी जी अपने रिस्ते बराबरी के रखते हैं दोस्ती भी बराबरी के रखते हैं तभी तो आज दुनिया में मौदी की कूटनीती कायल है मौदी जी बेसक आस्मान की बुलनियों को चू रहे हैं लेकिन इनकी निगाहें हमेशा ही जबीन पर टिकी रहती है। मौदी जी हर कदम पर समाज के निछले पायदन पर रह रहे करीब तब के की जिन्दगी में खुसाली लाना चाह रहे हैं। चाहे केंद सरकार की योजलाओ योजना हो या बेटी बच्चाओ बेटी पड़ाओ या फिर सुकन्या समर्दी योजना। इन सभी योजना का उद्देश ग्रामीड इलाके में महिलाओं और लड़कियों के जीवन इसतर कुस्दार ना है। मौदी जी हर कदम पर राष्ट पिता महत्मा गांदी के दिखाए रास्ते पर चल कर एक बहतर भारत वनाना है। तो तो आए जानते हैं भारत के सबसे सक्तिशाली राजनेता नरेंद मौदी के बारे में। पंद्रवी पिदार मंत्री। इनका पूरा नाम है नरेंद दामोदर दास मौदी। 17 सेप्टमबर 1950 में बढ़नगर गुजरात में इनका जिनम हुए। दामोदर इनकी पिता का नाम है दामोदर दास मूलचंद मौदी। इनकी माता का नाम है हीरावेन मौदी। इनका विवाय हुए था जसोदा बैन। चिमनलाल मौदी। इसी सिक्षिका है। भी अपनी पत्नी के साथ नहीं रहते हैं। साथी के बाद आपसी रजावंदी से एक साथ नहीं रहे। और आश्टिय स्वम सेवक संगे में सामिल हो गए। इनकी सिक्षा है पॉलिटिकल साइंस में वी ए और एम ए। इनके जीवन के जीवन को देखते हैं। भारत के सबसे ससक्त और प्रिभावसाली राजनेता में सुमार नरेद मौधी सत्र सेप्टम्बर 1950 को गुजरात के महसाना जिले एक छोटे से कस्वे वर्णगर के गरीब भर में पैदा हुए। पहले वर्णगर बॉंबे स्टेट में आता था। नरेद मौधी जी की माता पिता का नाम हीरा वेंड और दामदर्दास मूलचंद मौधी है। उन्हें बच्पन में नरीया कहकर संबोधित किया जाता था। याद रखिए हूं नरीया। नरेद मौधी जी की पिता चाय बेंच कर किसी तरह अपने परिवार का गुजार वसार करते थे। वहीं अपने घर की दैनीय हालक को देखते हुने मौदी जी ने भी अपने पित्दा और भाईयों के साथ रेलिवे स्टर्शन पर चाय बेंच कर अपना पेड़ बरा वहीं बच्पन में तमाम कठनाईयां और कई संगर जिलने के बाद भी मौदी जी कभी निरास नहीं हुए एक महाफुरस की तरह अपने फॉलादी एरादी के साथ अपने कर्तब पत पर आंगी बढ़ते रही यही वज़ा है कि आज भी दुनिया के सबसे सकती साली लोगों में गिने जाने लगें और देश के पिदानमंत्री बन अपने सकारा तुमक दिरिश्टी कौण के साथ भारत का फिती दिने दित कर रहे है साथी के कुछ साल बाद उन्होंने सन्यासी जीवन गेंड किया और घरत्याग दिया आर्थिक रूप से कमजोर मोद घांची परिवार में जन्वे नरंद मौदी जी अपने माता-पता के तीसरे बेटे कम में उनका जसोदा बेन के साथ भिवाय कर दिया गा नरंद मौदी जी उसी समय हाई स्कूल से इसनात तक हुए थे इसलिए उन्होंने इस भिवाय को आस्विकर किया दरसल कुछ सालों बाद मौदी जी ने अपने घर का त्याग कर दिया ज्यान प्यापती के लिए भारत के अलग-अलग हिस्सों में घुमें जसोदा बेन पहले सरकारी स्कूल में टीचर के रूम में पढ़ाती थी जो कि अब रेटायर हो चुकी है वही कुछ रेपोर्ट्स के मताबिक मौदी जी की साधी जरूर हुई थी लेकिन साधी के बाद दोनों कभी एक साथ नहीं रहे अब बात करते हैं अंदर सुरू से ही देश वक्ती का गुण समाहित था इसलिए वे आर्मी स्कूल में पढ़ाई कर इंडियन आर्मी में भरती होना चाहते थी इसके लिए उन्होंने काफी कौसिस की थी लेकिन परिवार की माली हालत अच्छी नहीं होने की बजाए से उनका आर्मी स्कूल में एडमीशन लेने का सपना महज एक सपना ही रह गया फिलहार नरंद मौदी जी गुजरात के वरनगर से अपनी कारमभीक सिक्छापूरी की थी उनके बाग कोसल की तारिव सुरूं से ही की जाती है मौदी जी शुरूं से ही अपनी वात कलाम से हर किसी का ध्यान अपनी तरफ आकरशित करने में माहर है आपको बताते हैं कि मौदी जी दिली उनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस में बी ये का खोस पूरा गिया और पिर सनुम्नी स्वस्ती में उन्होंने उच्च सिक्षा हासल करने के लिए एहमदाबाद में गुजरात के पिस विद्याले में से पॉलिटिकल साइंस से ही अपनी एमे की पड़ाई पूरी थी अब नरंद मौधी के राजनितिक केरियर की बात करते हैं तो नरंद मौधी जी सुरू से अंदर अंदर सुरू से ही राष्ट फ्रेम और देश वक्ति की भावना का भावना समाय थी इसलिए भी अपने कॉलेज की पड़ाई खतम करने के बाद एक विचारक के रूम में हिं नितिक दल राष्टी है स्वेम से वक संगे से जुड़े इसके बात पिदानमंत्री नरंद मौधी जी देश के लगलग प्रांतों में संगे की मत पूर जिम्मेदारिया निवाई इसके बाद वे स्वेम सेवक संग द्वाराओं ने भारती ने भारती देश में इमर्जन्सी का एलान कर दिया उस दौरान आरेसेस पर बेन लगा दिया गया था तब नरंद मौधी जी को ग्रपतारी से बचने के लिए अपना वेश बदल कर यात्रा करनी पड़ती थी नरंद मौधी ने उस समय देश में इमर्जन्सी लागू करने का काफी विरोध भी किया था इसके बाद वे स्वयम सेवक संग द्वाराओं ने भारतिय जन्ता पाइटी में समलत होने के लिए भी बेद दिया गया प्यदान मंत्री मौधी का स्यासी सफर देखें तो 1987 में नरेद मौधी जी ने बीजेपे में समल होने के बाद पाइटी का जनाधार मजबूत करने के लिए अपनी मत्कूर भूमी कायने भाई इसके साथी बीजेपी को अपनी कुसर रणनी तीर द्वारा सफलता की नई उंचाईयों पर पहुँचा है बाद में बीजेपी बाइटी से ही चुनाव लड़े खुद देश के पिदानमंत्री के पद पर ससोवित हुए बीजेपी में सामल होने के बाद पहली बार मौधी ने एहमदाबाद में हुए निगम चुनाव में बीजेपी के अभिहान को तेज करने में अपनी सक्रिय भागिदारी निभाई जिसमें बीजेपी की जीत हुई इस दोरान मौधी जी ने अपनी कुसल रणनीती का इस्तिमाल कर छोटे सरकारी और देयोगों आदी के निजी करन को बढ़ावा दिया इसके बाद साल 1988 में पायटी ने मौधी जी को कोसल सक्ती का अंदाजा लगाते हुए उन्हें गुजरात विरांच के आयोजयक सच्चिप के पदपर निभ्त कर दिया साल 1990 में मौधी जी ने वीजेपी के दिगज नेता लाल खिष्न आरडवानी जी की अयुद्यारत यात्रा के संचालन में अपनी राजनिती कोसल का इस्तिमाल कर अपनी सक्रिय भागेदारी निवाई और गठवंदन कर सरकार बनाई वहीं यही से उन्होंने पार्टी का दियान अपनी तरफ आकर सित किया इस दोरान बीजेपी मौदी जी की अद्वत कार चमता का एहसास हो गया इसके बाद साल 1991 बामवे में जब बीजेपी के वरिष्ट नेता मूरली मनुहर जोसी एकता यात्रा निकाली गई उस दोरान नेत मौदी जी ने पार्टी की स्तिती को मजबूत मजबूती पिदान करने में अपना महत्कून एहुगदान दिया इसके बाद मौदी जी ने पार्टी में महत्त बड़ा ही गया सन 1995 में गुजरात में हुए विधानसवा चुनाव में बीजेपी को 121 सीट्रे हासिल हुई और सत्ता पर कावज हुई इस दोरान संकरलाल वगेडा और मौदी जी के विचापसी मद्वेज़ों की बज़े से संकरलाल वगेडा ने पार्टी से इस्तिपा दे दिया को समालने के लिए राष्टी और सचिप के रूम में निक्त किया गया वही नर्यत मौदी जी ने अपनी इस नई जिम्मेदारी को पूरी इमानदारी और करतब निष्ठा के साथ अपने वहाने के लिए नई दिली की तरफ रोक किया और यहां पर उन्होंने अपनी कोसल राड़ नीतिक छमताओं से हर किसी को फिरवावित किया इसके बाद साल 1909 में मौदी जी को पायटी का महासचित निक्त किया गया इस पत पर रहते हुए मौदी ने जी ने अपनी जिम्मेदारीय वेहद अच्छे तरीके से नभाई इस दोरान उन्हें कई अलग अलग राज्यों में पायटी संगठन को मजबूद करने का काम किया गया अंगलिक गुजरात के मुकमंत्री के तोड़ परिन का काल देखें जीवन साल 2001 में जब गुजरात के मुखमंति के रोप में गुजरात की कमान केशु भाई पर्टल समाल रहे थे वो समाध उस दौनान केशु भाई का स्वास्त ह्राब होने लगा जिसका असर उप्पिदेश में हुए चुनाव पर पड़ा वहीं इस चुनाव में पायटी कमजोर संचलक की वज़े से बीजेपी उप्पिदेश में कई विधानसावा सीटों से हाथ दोना पड़ा जिसके बाद गुजरात में बीजेपी की इस्तिती को मजबूत बनाने के लिए पायटी के वरिष्ट निताओं बीजेपी के मुकमंत्री फद के लिए नर्यद मौदी के रूम में एक नए और ससक्त उम्मीदबार का चैन किया फिर मौदी जी को मुकमंत्री फद की जिम्मेदारी सौपी गई हाला कि उस दोरान मौदी जी को सियासत का उतना और रभव नहीं था जिसकी बज़े से बीजेपी के वरिष्ट नेता लाल किष्ण आरवानी और श्रेडिये अटल विहारी वाच्पेई जी उन्हें उप मुकमंत्री फद की जिम्मेदारी सौपने पर विचार कर रही थी मौदी जी को पूर रूप से सीएम पद की जिम्मेदारी नहीं सौपना चाहती थी लेकिन मौदी जी ने उप मुकमंत्री बनने के लिए एक एकर साप मना कर दिया अगर वे गुजरात की जिम्मेदारी समालेंगे तो पूर्ण रूफ से समालेंगे अथवा वे गुजरात की सत्ता इस तरह सासन नहीं करेंगे वहीं 7 अक्टूबर शाल 2001 में दयन्द मौधी जी ने गुजरात के मौधी जी ने पहली बार सफतली इसके बाद उनके सितारे लगातर बुलंदियों को छूते चले गए और फिर कभी वे पीछे मुड़कर नहीं देखा दयन्द मौधी जी ने पहली बार राजकोट के दूसरे निर्वाचन चित के लिए चुनाव लड़ा इस चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के उमिदवार अस्विन मेता को 14,608 गोटों से फरास्त किया फिर वो गुजरात के मुखमंत्री के पत पस्सोगित हुए इस पत पर रहते हुए उन्होंने गुजरात में अभूर्थ और विकास करवाए बेजन्ता का भरोसा जीतने में काम्याब होते चलेगे हलाकि उप्चनाव जीतने की महच कोशी दिन बाद ही मौधी जी का नाम साल 2002 में हुए गोदरा कांडर से जुड़ा गए उन पर गुजरात में संपदायक दंगे भढ़काने के आरूप लगाए गए जिसके बाद बेपक्षी दिलों और कांग्रोइस के दवाव के चलते मौधी जी गुजरात के सीएम पद से इस्थीफ़ाद भी देना पड़ जिस कारण गुजरात के सीएम के रूप में उनका पहला कारकाल सरफ कुछी दिनों तक ही रहा वहीं इसके बाद जाच कमीटी द्वारा इस मामले में मौधी फल लगे सारे आरूपों को निराधार बताये गए और उन्हें इस मामले में कोर्ट द्वारा ग्रीन शिगनल दे दिया गया तब एक बार फिर नहीं मौधी ने उन उन्हें तमाम प्रियास किये और जन जन तक सभी सुब्धायें पहुंचाने की मकसद से कई विकास के काम किये इस दोरान ना सरफ उन्हें गाओं गाओं में बिली पहुंचाई और फिदेश के टूरिज में को एक नई दिशा दी बलकि पानी की किल्लस से जूज रहे फिद में टेक्नालोजी और वित्तिय फाक्र का भी निर्मार किया था यही नहीं गुजरात में अपने सीम के दूसरे कारकाल के द्वारां मौदी जीनिने वाई विरेंट्स गुजरात सिखर संबिलन में गुजरात में अरबों की रियल स्टेट ने इस सौधे पर भी ऐस्ताफ च नजरें नजरों में चड़ गए उनके सबसे चहेते मुकमंत्री के तोर पर हो रही साल 2007 में वे गुजराद चुनाओ विधानसवा चुनाओ में मौदी जी फिर से जीत हांसल की लगातार तीसरी बार गुजराद के सीएम का पत्समाला मौदी जी ने सीएम के अपने तीसरे का सारकालिक के दौरान पिदेश की आर्थिक विकास निजी करन पर भी खासा जोदिया इस दौरान राज्य में किर्शी चित की स्थिति में अबूत फूर सुधार हुआ आया यही नहीं गुजरात में महादीब के सबसे बड़े सोलर सिस्टम का निर्मार किया गया इस तरह ग कि रामीर चित्रों में साल 2011 बारे में सदभावना गुडविल मिसन की सुरुआत की इसके बाद 2012 में गुजरात में हुए चुनाओं में नरेद मौदी दामुदर दास मौदी ने 182 सीटें हासिल कर इतिहासिक जीत दरज की और बिलगाता चौतरी बार फिदेश के मुखमंत पर आसीन हुए इस तरह नरेद मौदी ने अपने जीवन काल में भी एक आदरस सीएम के रो में पिदेश में विकास के हर पहलू पर बारीकी से ध्यान दिया कठिन दोर से जूज रहे गुजरात को दुनिया का दूसरा सरफशिष्ट आईडियल राज्ये बनाया अपनी पह गुजरात में लगातार चार बार मुखमंत्री बनने के बाद नरेद मौदी जी का जादू लोगों में सिरे चड़कर बोल रहा था वहीं उड़की लोग प्यक्ता को देखते हुए बीजेबी की बरशनेताओ ने नरेद मौदी को पायटी के अत्यक्षपत की जिम्मेदारी सौफी बेश तरह साल दोजार चौदाय में वह लोग सबाद चुनाव में प्यदान मंत्री पत की रूम, उमीदबार की रूम में दिखाई दिये, हलाकि इस दोरान लाल किष्ण आडवानी समयत पायटी की बरशनेताओं ने मौदी जी को पी एम उम्मेदबारी के लिए सहमती जताई थी, आ सहमती जताई थी, लेकिन मौदी जी ने उस दोरान वरवदरा और वराड़सी की दोनों सीटों पर जीत हासिल क एक बार फिर सावित कर दिया कि वे पी एम मौदी पी एम पद की उम्मेदबारी के लिए एक अच्छे कैंडिट है, इसके बाद मौदी जी देश की जनता से जोड़े तमाम मुद्दों को लेकर 15 सेप्टंबर 2013 से पूरे देश में अपनी रेलियां सुरू की, इस दोरान उ किया, जमीनी स्तर पर जनता से जुड़ी परियसानियों को जानने की कौसिस की, इसके साथ ही मौदी जी ने इस दोरान समस्त देश बासियों के अंदर एक नई से इतना पैदा की, इस बीच मौदी जी सोसल मीडिया पर कापी सक्रिये रहे, सोसल मीडिया फिलिट हॉम की मद से अपनी बात जनता के सामने रखी, साल दोजाए 14 में लोकसभा की चुनाओ के परिचार के दौरान, मौदी जी दौरान सुरूं किया गया, चाय पर चर्चा, प्रोग्राम भी कापी लोग पिये रहा, इस प्रोग्राम के माद्दम से मौदी जन जन तक अपनी पहुँच बनाने में और जनता की समस्याओं को करीब से जानने में कामयावी हांसिल की, इसके बाद मानों पूरे देश में मौदी लहर आके लोगों को मौदी के विचारों और रनितियों से ने इतना अधिक फिरवावित किया कि लोगों ने उन्हें भारी मतों से विजय बनाया, साल साल 2014 में आम चुनाओं में अपनी कोसल रड़निती सिफाइटी को इतियासिक जीत दिलाने के बाद, नेर्द मौदी 26 मई 2014 में भारत के पंद रहेवे पिदानमंतिरी के रूम में गोपनीता की सपतली, अपने पिदानमंतिरी पत की जिम्मेदारी नेर्द मौदी ने पर मौदी जी ने महलाओं, बच्चों, बजरुगों, ब्यापारियों, किसानों, यवा, आदी सभी बरवों के हितों हित को ध्यान में रखते हुए तमाम योजनाय लॉंच की, भारत में स्वक्षिता वियान चलाकर लोगों को साफ सफाई के फितिजा ग्रुप किया, पियम प किया, सिक्षा स्वाष्त, सुरक्षा परिवान सडके मनुरण्या आधी के छित में, मौदी जी ने कई काम किये, इसके अलावा, मेक इन इंडिया, डिजीटल इंडिया, जैसे कार प्रोमो के माध्यम से लोगों को जागरु किया, अपनी सकारात्मत सोच और विकास सिल कारे उसे उन्होंने लोगों के दिलों में चहेते पिधारमंत्री के रूम में अपनी छवी बना ली, इसका पईडाम उन्हें साल 2019 के चुनाव में भी मिला, साल 2019 की बात करें, तो सक्षम और ससक्त पिधारमंत्री के रूम में अपनी चवी बनाने वाले, नयन्त मौदी जी ने स साल 2019 में हुए आम चुनाव में फिर से पीम मोदी पीम पद की उम्मीदवारी के साथ चुनाव लड़ा इस चुनाव में भी उनका ज्यादू सिर चड़कर बोला पांसो व्याली सीटों में से 353 सीटों पर जच करोन ने सकता साल पूराने कॉंग्रेस पालिटी के चारों खाने चित कर दिये अब नीर नीती से 2019 के चुनाव में भी इतियास रख दिया तो याद रखिए ये 303 पन एंडियों को मिली हैं उनके गठवंदी गठवंदन सायकों पांस की तेंग सो तीन के वल बीजेपी को मिली हाज यस तरह हिंदोस्तान को नाइन मौदी की रूम में पृदाननमंत्री नहीं बलबिके सिबक मिल गए हैं neeए तरह पितानमंत्री मौद मौदीने एक बार पिर आवाम आवाम की भरोस को जीत कर दूसरी बार क्यां तद हासिल किया विलगातार देश की जन्ता के विकास के लिए एक कारगत है अब एक गिलोगल लीडर के रूम में मौधी को देखें तो मौधी जी ने अपने दमदार विदेश नीती के तावर तोड़ विदेश दोरे कर विस फटल पर हिंदूस्तान की एक अलग पहचान मना जिसकी वज़े से आज इंदूस्तान विस विरादरी के साथ कदम से कदम मिला कर चल रहा है मौधी जी कुसलर नीती और कूटनीती का ही नतीजा है जिन देशों को भारत पहले फूटी आँख में भी नहीं सुहाता था आज वही देश दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए मजबूर है नेद मौधी विक्स, सार्ग, सैवत राष्ट और G20 सिकर सम्मीलरों में हिस्सा लिया जहां उन्होंने भारत को एक मजबूर राष्ट के रूम में पेस किया इसके बाद मौधी जी की दूर गामी सोच और जवज़श्ट बिचारों की खोब सरायना भी की वहीं मौधी जी की जापान यात्रा के बाद भारत जापान के रिस्तों को मजबूर थी मिली इसके अलावा नरेंद मोदी जी मंगोलिया की यत्रा करने वाले देश के पहले पिदान मंत्री इसके साथ थी पी एम मोदी चीन और दच्छन कोरिया की यत्राइं भारत में निवेश लाने की दिरिश्टी से काफी सफल सावित हुई अब नरेंद मौदी जी के सराहनी है कामों की बात करें तो विष्टाचार को खतम करने के लिए देश में नोट बंदी की नोट ने 500 और 1000 की पुराने नोट बंदी की उनकी जगेर पर 2500 की नोट नहीं लाए GST के बात करें Goods and Services पिधानमंती मौदी ने देश में लगा जाने वाले सभी अलग लग टेक्स को एक साथ सामिल कर GST टेक्स लागू किया उरी हामले के साथ सरजीकल इस्ट्राइक कर पाकिस्तान की उड़ाई नीन पिधानमंती ने देश के सभी सुरक्षबलों को किसी वी तरह के एक्सल लेने की छूट देने का एलान किया जिसके बाद बाईव सेना दौरा एर श्त्राइक की गई यह अंगले बात करते हैं गुजराद में स्टेच्यू अउफ इूनिटी का निर्मार बारत के लोगेर पुरू सरदारवलेव पैटल भ्वाई पैटल के समार के रुम में स्टेच्यू आप का निर्मार देक राये स्टेच्व आफ यूनिटी स्मार्ट की तहद मूर्ट स्मार्ट नहीं है बलकि ऐसामाजी आर्थिक विकास को वेहतर कनेक्टिविटी देने के साथ साथ स्वार्स्त और रिक्षा की बुनियादी नाचे पर ध्यान देगी किसी विकास के लिए अनुसंधान केंद की रोम में विक्सित करेगी आंतराश्टिय योग दिवस की शुरुमाद पहली बार आंतराश्टिय योग दिवस 21 जुन साल 2015 में मनाया गया था राष्टि ए योद्समल की बात करें तो नई दिली में सवपते वलों को समानित करने के लिए राद्टि ए योद्समल का निर्माण किए गया जिसका सुबारम प्यधानमंती नेंद मौदी जी दवारं किया गया था वह भारत में बुलिट ट्रेंग लाने का किया उजना तो भारत में साल 2000 वाई से 2023 तक बुलिट ट्रेंग को स्कूं किया जाएगा इसको लेकर भारत सरकार रेल मंत्री फ्यूस बंद गोएल ने गोशना की थी कि फिदानमंती नेंद मौदी की यह मुख्य यूजनाओं में से एक है इसके अलावा भी नेंद मौदी जी ने कई यूजनाओं मुख्य कार किये जिसके देश के विकास को बद मिला नेंद मौदी द्वारा शुरूं की गई यूजनाओं की बात करें तो फिदानमंत YouTube अबल मंत्री अफ्वास फिदान मंत्री शुलिः ना सुको नियस अमरिदी डिजीट सीच धेल मंत्री सशलमी फिर्थान मंत्री विन को शुशल KH Che kindness मेरिक इन्लिया गरीब कल्याड स्टेंड इन्दिया की दान मंत्री मुद्रवेंक यहInterman Tr बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इस्पार्ट सिटी योजना इसके अलावा भी पिदान मंत्री नंद मौधी ने कई अन्य योजनाओं की शुरुआत की जिसके फायदा देश के हर दब के तक पहुंचा है अब नरेंद मौधी के बारे में कुछ रोचक तत्थों की बात करें तो नरेंद मौधी स्वामी बेवेका नंद जी के अनुड़ाई हैं फिदान मंत्री मौधी जी ने अब तक के कारकाल में अपने किसी भी रिस्तेदार के साथ अपना सरकारी निवास सेयर नहीं किया वे अकेली ही इस निवास पर कलते हैं नरेंद मौधी जी गुजरात के 13 साल के कारकाल के दौरान एक भी छुट्टी नहीं ली थी ट्विटर फेस्वुक इस्टराग्राम गूगल फिलस साउंड क्लाउड लिंक्ट इन बीवो आदी अन सोसल मीडिया प्लेट्पॉम का इस्तिमाल करने वाले नरेंद मौधी भारत के सरवाधिक सत्क्रीय राजने देताओं में से एक हैं फिदान मंत्री नेंद मौधी जी ने इंडियन ट्रेडिशनल डेशिष बहुत पसंद बेश्टाइल आइकॉन के रूम में भी जाने जाते हैं अब नेंद मौधी के लबदियों के बारे में साल 2015 में मौधी जी भारत के विग्यान एवन पुरुद् आइक काहिनी साल 2016 में मौधी जी इंडिया टूडेव मैगनेज़ द्वारां आएकुरु में समभानित किये रूमस ऊल डेशेशो की सामिल डेशान में मौधी साल 2014 साल 2014-15 और 2017 में Time Magazine द्वारा मौदी जी को दुनिया के 100 सबसे सत्रभाव सारी लोगों में सामिल किया Hope Magazine ने साल 2015-16-18 में भी मौदी जी को दुनिया के 9 सबसे सकती साली लोगों में सामिल किया सेप्टमबर 2018 मौदी जी को United Nation का सरवोच परयावन सम्मान Champion of Earth Awards से समना वाज़ गया 24 अक्टूबर 2018 में अंतराष्टी सहयोग बिलोबल आर्तिव विकास को बढ़ावा देने के लिए मौदी जी को सेवल सांती परुक्सकाल से नवाज़ गया साल 2018 मौदी जी को भारत और फिलिष्टीन के विस रिस्तों को मजबूत करने के लिए सरवोच फिलिष्टीन राजी के ग्रेंड कॉलर से सम्मानित किया गया फरवरी 2019 में मौदी जी को 35 सेवल सांती परुक्सकाल 2018 से नवाज़ गया इसके इलावा दुनिया के सबसे बड़े स्वास्त थे उजना सुरूंग की करने के लिए मौदी जी को नौवल सांती परुसकाल के लिए भी नामांकित किया गया इन पर नमो नरेंद मौदी पर बनी फिलिम नमो नरेंद मौदी परबनी फिल्म नबो 24 माज़ साल 1919 में रिशीड हो किया गया इस फिल्म में अब नेत्ता अभिवेक और आया है नरेंद मौदी जी के कितार में नज़र आये हैं इस फिल्म का निर्देशन ओमंग कुमार द्वारा किया गया नयन्द मोदी द्वारा लिखी गई पुस्तकों की बात करें तो हैं प्रेम्तीर्थ, जोतीफन्ज, सामाजिक समरस्ता, केल्विक, ते किलावडी, साक्षी भाव, एवोड ओफ लव, नयन्द मोदी जी पर लिखी गई मसूर किताबों की बात करें नयन्द मोदी मेंग ओप अफ्राइम, मिनस्टर्डश, लीडर्श, गवेद्स फर्फोर मेंस चेंटर श्टेज इंशाईट दननल्मोदी मोदेल रफोर्नन्स, नयन्द मोदी अपलीटिकल वेगारफि, दमनल्मो मेंग रावडी, दा नमो स्टोरी अपलीटिकल लाइप, नय नर्द्मोदी को विदेशों से मिले कुछ संभानों की बात करें तो ओर्डर ओब सेंट एंड्यू द आफोस्टल ए रोस का है सरवोज संभान है जो नर्द्मोदी को दिया गया जायद मैडल इस सेउप्त अरव अमीरात का है नर्द्मोदी को मिला है सेउल सांती पुरुसकार की बात कर रही चुके है दच्छन कोरिया का है मौदी को मिला है नर्वामी गंगे के लिए अंगला है चैंपियन्स ओफ दा अर्थ अवार्ड तो यह भी यूएन का है फर्यावन करिचित में मिला है फिर बात करते हैं ग्रेंड कॉलर ऑफ दा स्टेच ऑफ फिलिस्तिन देख चुके हम लोग यह भी फिलिस्तिन का है फिलिप कोटलर फ्रिजी डेंशियल पुरुसकार फीपल्स प्रोफिट फ्लानेट के लिए मिला है फिर है अपना किंग अब्दूल अजीच सेश पुरुसकार यह साउदी अरब का है यह भी मिला है नयंद मौदी को आमिर अमानुला थान अवार्ड जिय अपगानिस्तान का है यह भी मिला हुए निसान इजुद्दीन मालदीप का है यह भी सम्मान नयंद मौदी को मिला चलिए तो यह था लेक्ट्चर वारा नरेंद मौदी से संब्दित